नशकार बोल्सकाई में अब सभी का स्वागत है एलोवेरा जिसे हिंदी में गृत कुमारी कहा जाता है एक तरह का छोटा सा कटीला पौधा होता है जिसकी पत्यों में धेर सारा जेल भरा होता है एलोवेरा का जूस बहुत फायदिमंद है इसमें कई तरह के प्रोटीन और वेटामिन्स होते हैं जो शरीर को स्वस्त बनाते हैं इसके जूस का स्वाद थोड़ा कड़वा होता है बता दें कि एलोवेरा जूस में एंटी आक्सिडेंस भी भरपूर मात्रा में पाय जाते हैं शरीर की अधिकांश बीमारियों को ठीक कर देते हैं इसे पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता और प्रतिरक्षा शमता दोनों का ही विकास होता है वहीं कब्ज एक बहुत बड़ी परशानी है अगर इसका इलाज सही वक्त पर ना किया गया तो ये पाइल्स का रूप ले लेती है जिन लोगों का पेट सुबर साफ नहीं होता है उन्हें एलोवेरा से काफी फायदा मिल सकता है सबसे पहले आपको अलोवेरा को धो लेना होगा और फिर इसे बीच से काट कर एक चाकू की मदद से छिलके को उतार ले उसके बाद अलोवेरा के बीच भरा जल निकाले और उसे ब्लेंडर में डाल कर ब्लेंड कर ले एलोवेरा हवा के संपर्क में आने से कठोर हो जाएगा इसलिए अगर आपको इसे धीला रखना होए तो ब्लेंडर में थोड़ा सा नीमू का रस भी मिक्स कर लें आप इसमें संत्रे का भी रस मिक्स कर सकते हैं इस मिश्रण को हफते भर चलाने के लिए फ्रिज में ही रखें इससे इसके गुण बरकरा रहेंगे आपको इसे रोजाना दो से तीन चमश खाली पेट एक ग्लास पानी में मिला कर पीना होगा आप इसे अपनी इच्छानुसार किसी और जूस के साथ भी मिला कर पी सकते हैं एलोवरा को हर रोज पिए बतादें कि पुरुशों को रोजाना अपनी डाइट में 30 से 38 ग्राम फाइबर लेना चाहिए वही महलाओं को अपनी डाइट में रोजाना कम से कम 21 से 25 ग्राम फाइबर प्रति दिन खाना ही चाहिए इसे ना सेफ आपकी कब्ज की परिशानी ठीक हो जाएगी बलकि मदुमे या थाइराइट या फिर किड्नी की बीमारी से भी बचा जा सकता है उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चानल को सबस्क्राइब करना ना भूलें